मध्य प्रदेश के khargone जिले के ग्राम pokhar में घटित घटना ने पूरे क्षेत्र में सनसनी फैला दी, जहां नाबालिग बच्ची की hatya के बाद एक युवक का शव faasi के फंदे पर झूलता मिला। मौके पर पहुंची पुलिस ने मर्ग कायम कर जांच शुरू की।
khargone जिले के भीकनगांव थाना क्षेत्र के pokhar में एक सनसनीखेज घटना में 32 वर्षीय युवक ने एक 13 वर्षीय नाबालिग बच्ची की खलिहान में ले जाकर धारदार हथियार से hatya करने के बाद स्वयं भी इसी खलिहान में फांसी के फंदे पर झूल गया। घटना की जानकारी मिलते ही भीकनगांव एसडीओपी समेत टीआई बल के साथ मौके पर पहुंचे और बच्चे सहित युवक के शव को भीकनगांव अस्पताल भेजा गया, जहां पीएम के बाद बच्चे के शव को परिजनों के सुपुर्द कर दिया गया। भीकनगांव थाना प्रभारी मनसाराम रोमड़े ने बताया कि बच्चे के घर काम करने वाले मजदूर ने धारदार हथियार से बच्चे की hatya करने के बाद युवक ने खुद फांसी लगा ली। आगे जो भी तथ्य आएंगे उस पर कार्रवाई की जाएगी। hatya में 302 का प्रकरण दर्ज किया है। युवक ने सुसाइड किया, उसमें मर्ग कायम कर जांच की जा रही है। khargone से अजय तिवारी की रिपोर्ट।